छत्तीसगढ़ के जांजगीर चांपा में धान खरीदी को लेकर लगातार शिकायतें मिल रही हैं। हालांकि कुछ मामलों के संबंधित जिम्मेदार अधिकारियों के द्वारा कार्यवाही भी की गई है। बावजूद इसके धान खरीदी केंद्रों में प्रबंधकों की मनमानी थमने का नाम नहीं ले रही। ताजा मामला छत्तीसगढ़ के बमनडीह ब्लॉक अंतर्गत ग्राम लखाली का है, जहां समिति प्रबंधक उमाशंकर चंद्रा के द्वारा किसानों से 40 किलो वाली प्रति बोरी में खरीदी के दौरान लगभग एक से डेढ़ किलो धान ज्यादा लेने की शिकायत मिली थी। शिकायत के आधार पर जब मीडिया टीम ने लखाली धान मंडी में तोल संबंधी शिकायत पर जानकारी चाही तो उन्होंने जानकारी देने से मना कर अभद्र व्यवहार करते हुए मीडिया टीम को तुम कौन होते हो पूछने वाले कहा गया। किसानों की शिकायत और परेशानी को देखते हुए जब मीडिया टीम ने मामले की शिकायत चांपा एसडीएम सुभाष राज से की तो किसानों को होने वाली समस्या संबंधित शिकायत को गंभीरता से लेते हुए चांपा एसडीएम ने तत्काल मौके पर जांच टीम भेजी। जांच टीम के द्वारा मौके पर खरीदी की गई धान की बोरियों का वजन कराया गया, जिसमें 700 से 800 ग्राम धान अतिरिक्त पाया गया। उल्लेखनीय है कि लखाली धान मंडी में अब तक छब्बीस हजार क्विंटल धान की खरीदी हो चुकी है और शिकायत की माने तो प्रत्येक क्विंटल धान की खरीदी के दौरान इसी तरह से अधिक धान लिया गया है। जांच टीम द्वारा जांच के दौरान मिले गए अधिक धान की मात्रा को यदि पैमाना माना जाए तो खरीदे गए कुल धान की मात्रा के अनुसार लगभग 390 क्विंटल धान महज तोल के दौरान ही ले लिया गया और इस धान की कीमत राज्य सरकार द्वारा निर्धारित मूल्य के अनुसार लगभग सात लाख अट्ठाईस हजार पाँच सौ बीस रुपए की चपत अकेले लखाली मंडी के समिति प्रबंधक ने डकार दिए। अब सवाल यह है कि शासन के दिए गए निर्देश के अनुपालन में जिला प्रशासन के संबंधित जिम्मेदार अधिकारियों द्वारा धान खरीदी के दौरान किसानों से निर्धारित मानकता पर ही तोल कर खरीदने के कड़े निर्देश दिए हैं। बावजूद इस तरह की गड़बड़ियां समिति प्रबंधक के द्वारा किए जा रही हैं। आपको बता दें कि यह कोई जिले में पहला खरीदी केंद्र नहीं है। जांजगीर जिले की जैजपुर, बमनडीह और शक्ति क्षेत्र के अधिकांश खरीदी केंद्रों में यह आलम है। किसान मजबूर है, किसान अपनी शिकायतें किससे करे? किसान जब अधिक धान लेने का विरोध करता है तो उसके धान को खरीदी केंद्र में रखकर परेशान किया जाता है, अन्यथा किसान अपने प्रति क्विंटल की खरीद में डेढ़ से दो किलो धान देने को मजबूर हो जाता है। हालांकि शिकायत की गंभीरता को देखते हुए एसडीएम चांपा सुभाष राज ने तत्परता दिखाते हुए खरीदे गए धान का निरीक्षण के लिए जांच टीम को मौके पर तलब किया। जांच के दौरान भी लखाली समिति प्रबंधक की मनमानी सामने आई है। अब देखना होगा कि इस पूरे मामले पर रिपोर्ट के आधार पर किस तरह की अग्रिम कार्रवाई होती है। वहीं सवाल यह भी है कि मानकता से अधिक धान खरीदने वाले ऐसे समिति के प्रबंधकों पर कार्यवाही की कौन सी गाज गिरती है।
या इनकी मनमानी ऐसे ही चलती रहेगी? ऐसे मामलों पर प्रशासन से संबंधित जिम्मेदार अधिकारियों को कड़ी कार्यवाही करने की आवश्यकता है, ताकि इस तरह अन्नदाताओं के ऊपर तोल के बहाने अधिक ना लिए जाए, साथ ही प्रशासनिक कार्यवाही का भय भी समिति पर बना रहे। जांजगीर चांपा से महेश शुक्ला की रिपोर्ट।
निरीक्षक के पद पर हूँ पवनीडीह में।
तो जो शिकायत मिली थी जो किसानों से जो अतिरिक्त धान लिया जा रहा है इसके निरीक्षण में आप आए हुए हैं तो क्या पाया आपने यहाँ और किस तरह की
हम्म, हम्म। एक रेंडम जांच किया गया है सभी के समक्ष तो रेंडम जांच में कुछ बोरियों में अतिरिक्त धान आ, मिला है जो क्या बोलते हैं निर्धारित मानक से अतिरिक्त रहा। और उसका उसकी एक विस्तृत रिपोर्ट एसडीएम कार्यालय में जाकर प्रस्तुत करेंगे।
तो क्या इसमें अग्रिम कितना लगभग धान था सर?
छः सौ सात सौ ग्राम अतिरिक्त निकल रहा है उसमें सर एक लगभग अनुमानित है।
हम्म हम्म। तो इसमें आगामी किस तरह की आप लोगों की कार्रवाई रहेगी जो भी?
आ, मैं जांच रिपोर्ट वहाँ कार्यालय में प्रस्तुत कर देता हूँ। उसके बाद जो आगे की कार्रवाई होगी उसमें।
क्या मानते हैं सर मतलब शासन का जो निर्देश है कि अतिरिक्त धान नहीं लेना है बावजूद यदि इस तरह की अनियमितता आती है इसको आप कहाँ तक क्या मान
नहीं ये तो निश्चित रूप से इसमें कहने वाली बात नहीं तो गलत ही है जो हो है ना भाई।
इसमें किसको नुकसान हो रहा है सर इसमें ऐसे?
और ये तो किसानों का ही हित है किसानों के साथ मतलब जो कार्य है जो शासन के मानकों के अनुसार और नियमों के अनुसार ही खरीदी होनी चाहिए।
ठीक।
उमाशंकर जी बताएंगे आपके यहाँ एक शिकायत मिली थी धान खरीदी को लेकर जहाँ पे आपके द्वारा जो है मानकता से अधिक धान लिया जा रहा था जिसके लिए जांच करने के लिए अधिकारी भी आए हुए थे। वो, वो जांच हुआ तो जांच में क्या पाया गया उसके बारे में बताएंगे।
हाँ एक बोरा में ज़्यादा पाया गया बाकी तीन बोरा में सही आया है।
यहाँ पे तीन बोरा का तौल किया गया हमारे समक्ष में जिसमें दो बोरा अधिक मिला है और एक बोरा जो है आपका सही था जिसका तौल कराया गया उसमें 700 ग्राम धान अतिरिक्त मिला।
जी। जी।
क्या कहना चाहेंगे उसमें?
वो किसानों के द्वारा तौल करके लाया गया था वो धान और उसको तलपट में लिया गया है। हमारे यहाँ तौल उसका नहीं हुआ सिर्फ चेकिंग किए हैं अपन चेक करके उसको एंट्री किए हैं।
आपके द्वारा बोला गया कि ये जो धान है इसकी खरीदी हो चुकी है आप इसको तोल सकते हैं। तो हमने उन्हीं से बोरा से उठाया था।
जी। जी।
और तो उस पर क्या प्रतिक्रिया है? आपके द्वारा खरीदी गए धान को ही अपन तौल किए
जी। किसानों के द्वारा खुद के द्वारा लाया गया था तौल करके ना।
आपकी क्या ज़िम्मेदारी?
जिम जिम्मेदार हमारी मेरी ज़िम्मेदारी है।
किसान खरीदी की ज़िम्मेदारी किसकी है? तौल का मूल्यांकन कौन करेगा?
मैं करूँगा।
तो ऐसी स्थिति में 700-800 ग्राम धान क्यों ज़्यादा?
किसानों के द्वारा खुद के द्वारा तौल के लाया जा रहा है हमारे द्वारा कोई गलत तौल नहीं किया गया है।
नहीं तो ये तौल एक्स्ट्रा क्यों हुआ? किन के द्वारा किया गया?
तौल किसान खुद तौल के लेके आए।
मतलब किसान कह रहे हैं क्या कि हम ज़्यादा देंगे?
तौलने की ज़िम्मेदारी किसको है?
जी जी किसान खुद तौल कर किस तौलने की ज़िम्मेदारी हमारी है।
तौलने की ज़िम्मेदारी किसकी है? फिर आपने उसमें क्या किया?
सर वो तो वो क्या है तौल करके लाए तो किसान संतुष्ट था मेरा हो गया तौल करके गिनती करके चले गए अपन गिनती करवा के।
आप संतुष्ट हैं क्या इस बात को लेकर?
जी संतुष्ट हूँ मैं।
जो अतिरिक्त धान आया उसमें संतुष्ट हैं आप?
जी संतुष्ट हूँ किसान दिया है अपने स्वेच्छा से तौल करके खुद घर से लाया है अपना।
अभी हमको जो जिम्मेदार अधिकारी यहाँ उपस्थित है उनका कहना है कि सात सौ आठ सौ मानकता से ऊपर पाया गया।
जी।
तो क्या मानते हैं वो झूठ बोल रहे हैं क्या जो जांच अधिकारी वो?
नहीं, सही बोल रहे हैं। जो एक बोरी में अधिक पाया गया है, दो बोरी तो बराबर है ना।
एक बोरी नहीं एवरेज आया है सात सौ आठ सौ ग्राम बोरियों में ज़्यादा आया आपके द्वारा तो ये जो ये नुकसान किसका है अगर ये ज़्यादा जा रहा है तो?
एवरेज नहीं आया है सर, एवरेज कहाँ है?
आपके सामने कितने बोरी के तौल किया गया?
तीन बोरी का तौल किए।
तीन में से कितना सही मिला?
एक एक में आप 700 ग्राम निकाले हैं, उसमें दो सिला हुआ था।
चलिए काम करो और जांच करो सर।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.